हनुमान व्रत कथा मंगलवार व्रत कथा एक समय की बात है एक ब्राहमन दमपत्ती की कोई संतान नहीं थी जिस कारण वह बेहत दुखी थे एक समय ब्राहमन वन में हनुमान जी की पूजा के लिए गया बहां उसने पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना की घर प पर उसकी स्त्री भी पुत्र की प्राप्ती के लिए मंगलवार का व्रत करती थी। वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनुमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करती थी। एक बार व्रत के दिन ब्रहमनी ना भोजन बना पाई और ना ही हनुमान जी को भोग लगा सकी। उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करेगी। वह भूखी 85-6 दिन तक पड़ी रही. मंगलवार के दिन वह बेहोश हो गई. हनुमान जी उसकी निश्ठा और लगन को देखकर प्रसन हुए. उन्होंने आशीरवाद स्वरूप ब्राहमनी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी सेवा करेगा. बालक को पाकर ब्राहमनी अती प्रसन हुई. उसने बालक का नाम मंगर रखा. कुछ समय उपरांत जब ब्राहमन घर आया, तो बालक को देख पूछा कि वह कौन है. पत्नी बोली की मंगलवार ब्रत से प्रसन होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है. ब्राहमन को अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं हुआ. एक दिन मौका देख ब्राहमन ने बालक को कुवे में गिरा दिया. घर पर लोटने पर ब्राहमनी ने पूछा कि मंगल कहा है. तभी पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया. उसे वापस देखकर ब्राहमन आश्चर्य चकित रह गया. रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्शन दिये और बताया कि यह पुत्रों से उन्होंने ही दिया है. कथा को पढ़ता या सुनता है और नियम से व्रत रखता है उसे हनुमान जी की क्रिपा से सब कष्ट दूर होकर सर्व सुख प्राप्त होता है और हनुमान जी की दिया के पात्र बनते हैं.